नमस्कार, मैं गौरी और आप देख रहे हैं CNEWS Bharat. लोकसभा चुनाव में pm modi ने दो शहजादों की बात की थी, कहा था कि इनकी फिल्म यूपी में फ्लॉप हो जाएगी, लेकिन उन्हीं दो शहजादों ने यूपी में वो कमाल कर दिखाया जो किसी ने सोचा भी नहीं था। हम बात कर रहे हैं अखिलेश यादव और राहुल गांधी की, जिन्होंने यूपी में जीत की नई पटकथा लिखी और यूपी की संसदीय पकड़ को हिलाकर रख दिया। आजकल इन दो शहजादों की जोड़ी खूब तहलका मचा रही है। इन्हें आने वाले समय का जननायक बताया जा रहा है। दोनों एक दूसरे के साथ कंधे से कंधा मिलाकर आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। राहुल गांधी खुद को प्रधानमंत्री बनाने के सपने के साथ आगे बढ़ा रहे हैं, तो वहीं अखिलेश यादव भी अब तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बनाकर राष्ट्रीय राजनीति में दमखम दिखाने का सपना देख रहे हैं। ऐसे में आने वाले दिनों में ये जोड़ी एक दूसरे के लिए मुसीबत बन सकती है। खासकर अखिलेश यादव के सियासी सपने राहुल गांधी के रास्ते का रोड़ा बनेंगे। कैसे, देखिए इस रिपोर्ट में। यूपी में मुख्य विपक्षी पार्टी समाजवादी पार्टी अब लोकसभा चुनाव में उम्मीद से ज्यादा संसदीय सीटों के जीतने के बाद देश की तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बन चुकी है। अब अखिलेश यादव के सपने आसमान को छू रहे हैं। समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने दिल्ली की राह पकड़ ली है और अब वो सदन में अपनी आवाज बुलंद करते हुए नजर आएंगे। कुल मिलाकर राहुल गांधी की तरह अखिलेश यादव भी पैन india लीडर बनते नजर आ रहे हैं। हिंदी भाषा प्रदेशों में पहले से ही समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट खड़े होते रहे हैं। महाराष्ट्र में पार्टी का बहुत बड़ा बेस है। बिहार, झारखंड और बंगाल में भी अखिलेश यादव अपनी पार्टी का विस्तार कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह भी है कि पार्टी का विस्तार भले ना हो, अखिलेश यादव को इन राज्यों में जानने वालों और सुनने वालों की कमी नहीं है। सबसे हैरानी की बात यह है कि तमिलनाडु की द्रमुक सरकार ने भी एक बार उन्हें राहुल गांधी के बजाय ज्यादा महत्व दिया था। मतलब साफ है कि दक्षिण में भी अखिलेश को चाहने वाले हैं। वहीं जहां तक विपक्षी नेता के तौर पर बात रखने की बात है, अखिलेश यादव congress नेता राहुल गांधी पर भारी पड़ेंगे। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण ये है कि वो खुद पांच साल मुख्यमंत्री रहे हैं और करीब सात सालों से यूपी में विपक्ष के नेता हैं। एक बात और है कि वो समाजवादी पार्टी के सर्वे सर्वा और हिंदी पट्टी में सैंतीस सांसदों के साथ सबसे ताकतवर दल के रूप में उभरे हैं। उत्तर भारत में यूपी, बिहार, राजस्थान और मध्य प्रदेश जैसी हिंदी भाषी राज्यों को जितनी बेहतर आवाज अखिलेश यादव देंगे, उतना राहुल गांधी कभी नहीं दे पाएंगे। राहुल गांधी कई बार बोलते बोलते कुछ ऐसा बोल जाते हैं जो कि उन्हें नहीं बोलना चाहिए। congress पार्टी के दूसरे नेता बाद में उनको बचाते फिरते हैं, पर अखिलेश यादव के साथ ऐसा कभी नहीं हुआ है। कभी उनकी ना जुबान फिसली है और ना ही कभी उनके बयान पर विवाद पैदा हुआ है। लोकसभा में शायद अपने इन्हीं गुणों की बदौलत अखिलेश यादव राहुल गांधी पर भारी पड़ेंगे और आगे चलकर यही बात राहुल और अखिलेश के सियासी रिश्ते में रोड़ा बनेगी। देखा जाए तो साफ है, आज जो तस्वीर विपक्ष की दिख रही है वो जरूरी नहीं कल भी हो। आज अखिलेश यादव और राहुल गांधी की जोड़ी की वजह से ही विपक्ष ताकतवर दिख रहा है, लेकिन अगर कल को यही जोड़ी टूटती है तो विपक्ष का बिखरना तय है। वहीं आगे चलकर खुद अखिलेश यादव ही राहुल गांधी के लिए बड़ी चुनौती बन सकते हैं। फिलहाल इस रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए CNEWS Bharat.